कुछ विचार सुनाओंगा हम सब लोग चानते हैं कि हमारे जीवन में शिक्षा का महत्वा शुरू सही रहा है इसलिए सुमामी वेक अनन जी ने लिखा है हमें ऐशी शिक्षा चाहिए जिससे चरित्र का निर्मार हो मन की शक्ती बड़े बुद्धी का विकास हो और मनुश्य अपने पेरो पर खड़ा हो सगी दोस्तों शिक्षा के बगर मनुश्य एक पश्यो समान है हमारे देश में शिक्षा प्रात करने के लिए बहुत सा स्कूल और कॉलेज हैं और सरकार की तरफ से उच्षा के लिए अलग-अलग यूनिवर्स्ती का भी नेमान किया गया है लेकिन आज कल चन लोगों ने शिक्षा को वैपार बना रखा है और आम आदमे शिक्षा से वंचित हो रहा है आज हमारे देश के महान लोगों ने बहुत तरफ की हासिल की है उन्होंने अपने देश का नाम रोशन किया है अगर इसमें कई महताबुरन कारण है तो वो है उनको दी जाने वाली उच्चित सिक्षा जैसे हमारे पूर्वर राष्ट्य पती श्री अब्दुल कलाम जी जो गरीब घर से थे लेकिन उन्होंने पढ़ाई की और पढ़ाई के मैत्वा को समते हुए अपना पूरा ध्यामनवने पढ़ाई पर दिया और उनके लगातर किये प्लेयस से उन्होंने बहुत सारे आविशकार किये अगर यह सब वो कर पाएं तो इसमें सबसे बड़ा योगतान शिक्षा का है शिक्षा के बगर इनसान कुछ भी खास नहीं कर पाता शिक्षा जिन्गी के हरे एक शेतर में में तो भूनर है कुछ लोग ऐसा सोते है कि मुझे अच्छी शिक्षा प्राप्त नहीं करनी क्योंकि मुझे कोई नोकरी थोड़ी न करनी है लेकिन यह सोच बिल्कुल गलत है च्योंकि शिक्षा का मतलब यह नहीं कि शिक्षा प्राप्ट करके अच्छी नोकरी करे बल्कि शिक्षा का उदेश आपको गनान प्रदाओं करना है जिससे आप किसी भी सेत्र में उन्नाती कर सके इसलिए दोस्तों जब तक शिक्षा का मतलब नोकरी पाना होगा तब तक समाज में नोकरी पैदाओंगे मालिक नहीं हमारे जीवन में शिक्षिक होना बहुत चरूरी है इससे हमारा देश आगे बड़ेगा समाज आगे बड़ेगा इसलिए दोस्तों पड़ेगा इंडिया तभी बड़ेगा इंडिया धन्यवाद